नमस्कार, Hindustan news daily में आप सभी का स्वागत है। पश्चिम बंगाल में लॉकडाउन के बीच भड़की हिंसा, सैंतीस लोग हिरासत में। पश्चिम बंगाल के हुगली जिले के तेलिनीपाड़ा इलाके में दो गुटों के बीच हिंसा भड़की। हिंसा के बाद धारा 144 लागू कर दिया गया है। स्थानीय सूत्रों के मुताबिक इस इलाके में क्रूड बम फेंके जाने के बाद मंगलवार को एक बार फिर हिंसा भड़क उठी। इससे पहले रविवार को यहां कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन के दौरान दो समुदाय के लोगों के बीच हिंसा भड़की थी। इस इलाके में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। वहीं आरएएफ की टीम ने पीस मार्च भी किया। सूत्रों के मुताबिक पुलिस ने जब कोविड पॉजिटिव लोगों को आइसोलेशन वार्ड में ले जाने की कोशिश की तो वहां के कुछ लोगों ने इसका विरोध करते हुए कहा कि यहां से कोई बाहर नहीं जाएगा। वहीं दूसरे इलाके के लोगों ने यह कहते हुए इसका विरोध किया कि रास्ता बंद करने पर वह लोग बाहर कैसे निकलेंगे और उन लोगों ने अपनी बैरिकेडिंग लगा दी। इसके बाद दोनों समुदाय के बीच झड़प शुरू हो गई। बात इतनी बिगड़ गई कि भीड़ ने कई दुकानों और गाड़ियों को आग लगा दी, जिसके बाद पुलिस ने करीब सैंतीस लोगों को हिरासत में ले लिया है। बीजेपी ने राज्य सरकार पर हमला बोला है। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दिलीप ने कहा कि तेलिनीपाड़ा की घटना इस बात का सबूत है कि राज्य में कानून और व्यवस्था की स्थिति पूरी तरह दह गई है। एक खास समुदाय में कोरोना संक्रमण की घटना सांप्रदायिक रूप ले लिया है। यह घटना यह घटना तृणमूल कांग्रेस की तुष्टिकरण की राजनीति का नतीजा है। वहीं सीएम ममता बनर्जी ने बीजेपी पर आरोप लगाया है कि वो जानबूझकर इस मामले को सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश कर रही है। इस खबर में बस इतना ही। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।